Audio Jungle.
Hello, good morning. कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आज है मकर संक्रांति। मकर संक्रांति की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएँ।
और मैंने खिचड़ी सिंपल सी बनाई है। ये मेरे यहाँ सिंपल से ही खिचड़ी बनती है। और मैंने खिचड़ी चढ़ा दिया है, खिचड़ी उधर पक रही है। तब तक मैं यहाँ पर उड़द की दाल भिगो के रखी थी कल, वो पीस लेती हूँ तब। और तब तक, जब तक खिचड़ी पकेगी तब तक ये दाल भी पिस जाएगी। तो ये देखिए मैंने थोड़ी थोड़ी करके ये उड़द की दाल जो भिगोई थी वो मैंने पीस लेती हूँ। और ये मैं मिक्सी में ही पीस लेती हूँ क्योंकि अच्छे से पिस भी जाती है। और यहाँ पर मैंने अलग अलग करके दो अलग अलग दो भाग में पीसी है और एक थोड़ी मोटी कर, पीसी है और एक बिल्कुल बारीक कर ली है। और मोटी वाली से मैं बड़ा बनाऊँगी और जो बारीक है उससे मैं कचौरियाँ बनाऊँगी। और यहाँ पर ये देखिए कचौरियों का मसाला मैंने ये हरी लहसुन की पत्तियाँ हैं, इनको मैंने तोड़ के डाल दिया है। और लहसुन और हरी मिर्च कचौरियों में मैं ये ये मसाले डालूँगी और बाकी के और मसाले पीसे हुए डालूँगी। और यहाँ ये देखिए खिचड़ी बन के तैयार हो गई है। और खिचड़ी मैंने दो भगोने में अलग अलग बनाई है क्योंकि एक में थोड़ी पतली बनाई है और एक में थोड़ी गाढ़ी बनाई है, क्योंकि कुछ लोगों को पतली पसंद है और कुछ लोगों को गाढ़ी पसंद है, तो इसलिए मैंने दो भगोने में अलग अलग बना ली है। और तो खिचड़ी जब बन गई थी तो हम लोगों ने खिचड़ी खा ली है। और ये देखिए नींबू है, ये दही है, खिचड़ी है। और हो गई थी दोपहर। दोपहर में मैंने सब ढेर सारे पकवान बनाए हैं। और ये मैंने 200 ग्राम गुड़ ले लिया है, इसको भिगो दिया है। और ये मसाले मैंने ले लिए हैं कचौरियों के लिए। और ये जो मैंने मसाले पीसे थे वो है, तो इनसे मैं बनाऊंगी कचौरियाँ। और मैं पहले बना लेती हूँ बड़ा, क्योंकि ये देखिए, और ये मैं जो दही था तो उसमें ये मसाले ये उसमें डालूँगी। हींग है, भुना जीरा है, और काला नमक और सफ़ेद नमक। तो यहाँ पर जो दही था इसको मैंने मथ दिया है थोड़ा सा मथानी से। तो यहाँ पर मैं पहले कचौरियों का आटा लगा लेती हूँ। कचौरी इस आटे में मैंने डाल दिया है आधा चम्मच अजवाइन और स्वाद थोड़ा सा नमक आधा चम्मच, और इसमें मैं मोवन लगा देती हूँ सरसों के तेल से। तो ये देखिए मैंने अच्छे से इसमें मोवन लगा दिया है। और कचौरियों में जब मोवन लग जाता है तो कचौरियों का टेस्ट और बढ़ता है और अजवाइन भी इसमें कचौरी में बहुत अच्छी लगती है तो इसलिए मैंने अजवाइन भी डाल दी है और यहाँ पर पहले मैं कचौरियों का आटा लगा देती हूँ और फिर उसके बाद मैं लगाऊँगी मीठे पुए का आटा। और पुआ तो मैं आज गुड़ से बना रही हूँ क्योंकि मेरा गुड़ के पुए बनाने का मन था तो इसलिए मैं गुड़ से पुआ बनाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने दो कटोरी आटा ले, गेहूँ का आटा ले लिया है और एक कटोरी मैंने सूजी डाल दी है। पतली वाली सूजी थी तो वो डाल दिया है और इसमें थोड़ी सी गरी डाल दी है और मीठा सोडा डाला है आधा चम्मच और इसमें मैं रिफाइंड डाल रही हूँ, रिफाइंड से मोहन लगा रही हूँ और ये देखिए मैंने जो गुड़ भिगो के रखा था तो मैं उस गुड़ से सीरा बना लिया है, उसी से मैं लगा लेती हूँ ये पुए का आटा और ये पुए बहुत अच्छे बनते हैं। तो ये बिल्कुल बिस्किट के तरह रहते हैं ये पुए, क्योंकि इसमें जब सूजी डाल दो तो बहुत अच्छे पुए बनते हैं। और यहाँ पर ये देखिए मैंने ये बना लेती हूँ बड़ा, इसमें मैंने मीठा सोडा डाल दिया है थोड़ा सा और नमक डाल दिया है थोड़ा सा। तो इस तरीके से मैं बड़ा बनाऊँगी और यहाँ पर मैं कचौरियाँ पहले बना, कचौरियों का ये जो मैंने दाल अलग निकाल ली थी तो दाल मैंने पहले इधर मैं फ्राई कर लेती हूँ, अच्छे से भून लेती हूँ, क्योंकि कचौरियाँ जो की दाल जब भून लो तो बहुत अच्छी बनती हैं। तो इस तरह से मैं इसमें डाल दिए हैं सारे मसाले। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा नमक डालूँगी, क्योंकि मैंने नमक आटे में भी मिलाया है। तो यहाँ पर अच्छे से इसको भूनूँगी और बिल्कुल भुरभुरी होने तक ये जब दाल पकेगी तब अच्छे से कचौरियाँ बहुत अच्छी बनती हैं, अच्छे से पक जाती है दाल। तो अब यहाँ पर मैं बना लेती हूँ ये जो बड़ा बन, मैं बना रही हूँ, क्योंकि खिचड़ी में मैं दही बड़ा यही सब ज़रूर बनाती हूँ और पकवान भी बनते हैं। तो ये सुबह तो हम लोगों ने खिचड़ी खाई थी, लेकिन अब दोपहर में मैं ये सब सारे पकवान बना लेती हूँ। तो ये इस तरीके से मैंने बड़ा भी बना लिया है। और ये देखिए मैंने दाल सुबह ही पीस के रख दी थी तो ये बहुत अच्छी हो गई है और फूल भी गई है अच्छी से। तो ये देखिए बड़ा अच्छे से फूल रहे हैं। अगर तुरंत पीस के बनाओ तो फिर इसको ये बड़ा इतने अच्छे से फूलते नहीं हैं, तो इसलिए मैंने सुबह ही इसको पीस के रख दिया था। और यहाँ पर मैं बेसन भी थोड़ा सा भिगो के रख दिया था, तो मैं बना लेती हूँ फुलौरियाँ।
क्योंकि बड़ा के साथ साथ फुलौरियाँ भी दही में भिगोऊँगी तो ये जब अच्छे से भीग भीग जाते हैं दही के साथ तो बहुत अच्छे लगते हैं। इस तरह से मैंने पकवान बनाए हैं और अगर आपको ये पकवान अच्छे लगे हैं तो मेरे वीडियो को लाइक करें और अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट करके बताएँ। और ये देखिए, ये जो मैंने दही तैयार किया हुआ है उसमें मैं अब डाल देती हूँ ये बड़ा और फुलौरियाँ और ये मैं अच्छे से इसमें डाल देती हूँ, जितनी आएँगी उतनी डालूँगी और जो नहीं आएँगी उनको बाहर रख लेती हूँ ऐसे खाने के लिए। और यहाँ पर ये जो मैंने कचौरियों के लिए मसाले तैयार किए हैं और ये जो दाल मैंने भूनी है वो भून गई है, अच्छे से पक गई है। अब यहाँ पर मैं बना लेती हूँ पहले मीठे पुए और ये पुए बहुत अच्छे बनते हैं तो इस तरह मैं पुए बना लेती हूँ और ये सबको बहुत पसंद आते हैं। तो इस तरह से पुए बन गए हैं तो अब मैं बना लेती हूँ कचौरियाँ कचौरियाँ। तो इस तरह से मैं एक साइज़ की लोइयाँ तैयार कर लेती हूँ पहले इस तरह से। तो एक साइज़ की कचौरियाँ बनेंगी। तो इस तरह पहले मैं लोइयाँ तैयार कर लेती हूँ, उसके बाद मैं एक सारी कचौरियाँ भर के रख लेती हूँ। तो इस तरह से मैं कचौरियों को इसमें अच्छे से मैं भरूँगी। तो ये तो ये दाल वाली ये कचौरियाँ जो बनती हैं, ये मैं ज़्यादा बनाती हूँ क्योंकि हम लोगों को ये कचौरियाँ ज़्यादा पसंद हैं। और जो रेडीमेड मसाला मिलता है उससे बनाती हूँ, लेकिन वो ज़्यादा नहीं मैं बनाती हूँ क्योंकि वो कम पसंद आती हैं तो इसलिए मैं ये वाली कचौरियाँ ज़्यादा बनाती हूँ। तो इस तरह से ये देखिए मैंने कचौरियाँ भर ली हैं पहले और मैं पका लेती हूँ। तो ये ये देखिए कितने अच्छे से फूल रही हैं। तो इस तरह मैं सारी कचौरियाँ बना लेती हूँ और ये देखिए फूली फूली कचौरियाँ बन के तैयार हो गई हैं। तो ब्रेड रखे थे घर पे तो उनसे मैं बना लेती हूँ पकौड़े। और मैं ऐसे ही पकौड़े बना रही हूँ, सिर्फ इसमें बेसन में डुबो के। तो बेसन में मैंने सारे मसाले मिला लिए हैं, उसी से मैं डुबो डुबो के ऐसे ही बना लेती हूँ, क्योंकि सुबह नाश्ते के साथ ये चाय और ब्रेड का नाश्ता हुआ था तो और बच गए थे तो वही रखे हुए थे तो मैंने अब ये पकौड़े भी बना दिए हैं और पकौड़े बच्चे बहुत पसंद करते हैं, इसलिए मैंने कहा कि ये पकौड़े ही चलो बना देती हूँ। और ये देखिए पकवान सारे बन के रेडी हो गए हैं। पकौड़े हैं, पूरी, कचौड़ी, मीठे पुए और दही बड़ा और ये फुलौरियाँ और ये सूखे बड़े और इस तरह से मैंने सारे पकवान बना लिए हैं और और मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।